गेहूं चावल जो की कटिंग करने के लिए एकदम कॉंपेक्ट साइज का यह ब्रस कटर बड़े लेवल में पावर रीपर इससे भी डवांस यह रीपर बाइंडर और यह ट्रक्टर माउंटेड रीपर बाइंडर बहुत ही बहतरी इंग काम करता है इसे ट्रक्टर के पीछे माउंट किया गया है आप इसकी वरकिंग देखिए आगे साइड ब्लिट लगे हुए हैं जो लगातार गेहूं काट रहे हैं और इसके पीछे बाइंडिंग सिस्टम दिया गया है कटाई होने के साथ यह सभी एक जगए कठा हो रहे हैं और यही पर बाइंड हो जाता है इस इसका मॉडल नंबर है ABS-333 इस मशीन के दवारा आप गेहूं चावल जो बहुत ही असानी से काट सकते हैं यदि बात किजा इसके पावर की यह 30-50 HP का है इसका मतलब यह है इसको चलाने के लिए 30 HP से उपर कैपसिटी वाले ट्रेक्टर की जुरत पड़ेगी यह बिल्कुल बहुत इजी है यदि आप के पास थोड़ा बहुत भी experience है तो आप इसे install कर सकते हैं यदि आप इसके वारे में कुछ और information लेना चाते हैं तो नीचे description में link दिया गिया है आप विजिट करके machine book करवा सकते हैं यह तो बड़ी machine है लेकिन अभी हम आपको जो brush cutter दिखाएंगे उसका image on link आपको नीचे description में मिल जाएगा यह machine commercial purpose के लिए बहुत ही भैतरीन है लेकिन यदि आप खुद अपने plot के लिए लेना चाते हैं तो आप यह aggregate power reaper ले सकते हैं इसमें 4 RP blade लगे हुए हैं जैसे आप देख पा रहे होंगे जो काफी speed में cutting कर रहे हैं यह power इसलिए है क्योंकि इसमें 170F का petrol engine लगा हुआ है जी यहां बिल्कुल petrol engine चलता है अब यदि engine लगा हुआ है तो बात आगी कि sir इसका average कितना है इसका average है 800 ml प्रति घंटा इसका मतलब यह है कि यदि आप एक घंटा machine चलाते हैं तो एक लिटर भी petrol consume नहीं होगा अब main चीस तो रहे गई कि sir machine तो चला लेंगे लेकिन एक घंटे में काटेगी कितना तो इसका जो cutting width है वो 1200 mm है इसका मतलब यह है कि machine 1200 mm चोड़ाई में cutting कर रही है इसमें 3 gear दिये गए हैं एक gear के use करके आप machine आगे की तरफ move कर सकते हैं दूसरे gear से blood चालू हो जाते हैं और तीसरे gear के use करके आप machine पीछे की तरफ move कर सकते हैं इससे reaping करने में असानी हो जाती है सबसे खास चीज यह है कि seat attach करके आप चाहे तो बैट कर machine operate कर सकते हैं और यदि आप चाहें इससे निकाल कर भी हातों से operate कर सकते हैं जैसे आपको easy लगे उस तरीके से आप operate कर लीजेगा इसमें adjustable handle wire के साथ double clutch दिये गए हैं इससे machine चलाना काफी easy और reliable हो जाता है विलकुल light weight और compact size में design किया गया है इससे फायदा यह है कि reaping करते समय आपको ज़्यादा थकान महसूस नहीं होगी और आप लंबे समय तक work कर पाएंगे compact size होने का एक फायदा और है कि आपका plat चाहे plane हो या फिर उपर नीचे हो छोटा हो या बड़ा हो हर जगे machine work करेगी आप इसकी speed देख सकते हैं कि कितने speed में cutting कर रही है minimum cutting height की बात की जाए तो आप कम से कम 5 cm height तक cutting कर सकते हैं तो यह tension नहीं लीजिएगा कि आपकी फसल नीचे छोड़ जाएगा और सबसे खास सीजिए है कि इसमें 0% wastage होता है जो भी cutting हो रही है वो machine यहाँ एक side में कर देती है अब बात की जाए इसके price की तो यह machine एक लाग 20,000 की है लेकिन tension मत लीजिए company के दोरा loan facility भी दी जाती है जिससे कि आप installment में भी machine ले शकते हैं यह काफी speed वर कर रही है लेकिन इसमें एक कमी है कि binding नहीं कर रही है तो आप यह reaper binder ले सकते हैं इसे जसोदा agroverse के दोरा बनाया गया है जो की cutting के साथ साथ binding भी कर रही है यहाँ देख सकते हैं किस तरह से एक line में cutting होकर इकठा हो रहा है और इसमें binding होने के बाद machine ने बाहर निकाल दिया यह सभी multi purpose machine है इसका use करके आप rice, wheat, bazaar, oat के साथ कई तरह के crops की cutting कर सकते हैं machine का size तो आप देखी रहे होंगे बहुत बड़े size की नहीं है यह दिसके length की बात की जाए तो 270 mm है width 700 mm और height 1050 mm है बहुत बजनी भी नहीं है सिर्फ 240 kg की है तो move करने में काफी असानी हो जाएगी, bundle बनाने के लिए आपको अलग से button दवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बलकि इसका system automatic है, जैसे ही bundle त्यार हो जाता है, तो machine binding करने के बाद आप देख सकते हैं, इसे बाहर निकाल देती है अच्छा binding करने के लिए रसी कौन सी यूज होती है, तो देखिए, इसमें plastic rope के यूज किया जाता है क्योंकि plastic rope काफी मजबूत होता है, बाकी तो cut से तूट जाएगा आपने एक चीज देखी क्या, बाकी machines में horizontal way में cutting हो रही थी, लेकिन इसमें vertical way में cutting हो रही है और इसके cutter bar के width 4 feet है, इसमें 6 hp का engine लगा हुआ है, जिससे के 1800 rpm में इसका rotor चल रहा है यहां देखिए, यह जो rotor घूम रहा है, इसका rpm 1800 है, यदि machine के capacity की बात करें, तो आप एक घंटे में, एक एकड़ एरिया में cutting कर सकते हैं अब आप पूछेंगे कि सर, इसका price कितना है, तो देखिए, इसका price 3,35,000 है, जो कि time के recording घट या बढ़ सकता है, इसके लिए मुझे कुछ नहीं कहिएगा, अब आप force करते हैं, इसलिए मैं price बता रहा हूँ अब pace है आप के सामने हैं, जी हाँ, इसपसली आप के लिए, यह breast cutter, क्योंकि यह machine आपके plot के लिए काफी बैतरियंग काम करती है, इसमें करना ही क्या है, बस एक साइट लगाईए और घुमा दीजिए, और यह देखिए, और यह देखिए, बस सिकेंडो में ही cutting हो गई, इस इसमें एक सार भी blade लगी हुई है, जो बहुत fast cutting कर रही है, इसका reason यह है कि इसमें 35cc का 4-stroke super quality engine लगा हुआ है, जो की extra power generate करती है, इसके साथ ही में अच्छे quality का solder build दिया जाता है, जिससे क्या आप बिल्कुल comfortable तरीके से machine carry करके cutting कर सकें, इसे काफी advanced label में design किया गया है, इस इससे heating और vibration बहुत काम होता है, क्योंकि बाकी machines में extra heating और vibration होने के कारण, कोई भी वेक्ती लंबे समय तक काम नहीं कर पाएगा, लेकिन इसमें बहुत काम है, तीन तरह की blade दी जाती है, पहली 80 teeth blade के use करके आप फसलों की कटाई कर सकते हैं, जिस तरह से अभी आप देख रह जाता है, इससे जो भी फसल की कटाई हो रही है, वो एक जगए कठा हो जाते हैं, यहाँ पर आप देखिए किस तरह ही कठा हो रहा है, आप इसकी performance देखिए कितने आसानी से यहाँ पर crop की cutting हो रही है, और इसको operate करना भी काफी easy है, इसके handle को बिलकुल U-shape में design किया गया ह इसमें variable speed switch के साथ में safety lock को भी option दिया जाता है, जिससे कि आप speed वेगरा control कर पाएंगे, और यदि कोई emergency होती है तो यहीं से आप machine बंद भी कर सकते हैं, पूरे length की बात की जाए तो machine 186 cm, यानि की 5 feet 1,14 inch की है, weight भी बहुत नहीं है, सिर्फ 13 kg की है, तो आप असानी से cutting कर प engine लगा हुआ है, जिससे कि 1.5 HP का power generate होता है, अब इतना power generate हो रहा है तो fuel tank की capacity भी काफी बड़ी होगी, ठीकिन ऐसा बिलकुल नहीं है, इसकी capacity 750 ml है, वैसे इस channel में देखा जाया, तो चाहे farming machines हो, dairy machines हो, अलग-अलग food items बनाने की machines हो, या फिर हमारे रोजाना की मुश्किल काम को easy करने की machines हो, हर तरह की full automatic machines से available है, तो एक बार आप channel में visit जरूर करिए, और ये सभी machines बस कुछी दिनों में आपको machine वालों के पास मिल जाएंगी, क्योंकि बहुत जल्द अपनी website आ रही है, ये विलकुल light weight, powerful और low maintenance वाली machine है, इसमें maintenance की जरुरत बहुत कम पड़ती है, ऐसा बिलकुल नहीं होगा कि आपको बार बार पैसा खर्चा करना पड़ेगा, इसमें आपको company के द्वारा एक साल की warranty भी मिल जाती है, ये machine अलग अलग मॉडल में वाले में, जो कि two stroke, four stroke engine में आती है, जो आपको वेश्ट लगे वो आप ले सकते हैं, नीचे description में Amazon का link दिया गया है, आप order कर लीजिएगा, आप देखिए वीडियो पसंद आही गई है, तो screen में आपको logo दिख रहा है, तो हमारे short channel और long channel दोनों को subscribe कर लीजिए, देखिए बाद में अभी करना है, और subscribe करने के बाद एक बार channel में विजिर जरूर करिए, क्योंकि ये सभी machines आप की business में 10 गुना गुरो दे सकती है, ये मैं सोची कि वीडियो खत्म हो गई है, अभी मिलता हूं screen में दिख रहे हैं, इस नई और सांदर गुलाब जामुन making machine वीडियो में, जो बिल्कुल रसीलेदार गुलाब जामुन तियार करती है,